हेलो फ्रेंड्स, मैं संदीप देसाई आप सबका आपके चहेते सेक्स एक सुखी जीवन का मंत्र डॉक्टर विजय दहीफले के साथ इस खास कार्यक्रम में तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमें जब भी कोई मेडिकल इमरजेंसी आती है या फिर स्वास्थ्य से जुड़ी कोई भी परेशानी सताती है, तब हम क्या करते हैं? सबसे पहले हम वो सारी चीजें हमारे फ्रेंड्स या फैमिली के साथ शेयर करते हैं। दोस्तों, पर जब भी हमें कोई सेक्स से जुड़ी परेशानी सताती है तब हम ऐसा नहीं कर पाते, क्योंकि इस बारे में बात करने में हम झिझकते हैं या शर्माते हैं। दोस्तों, पर अब शर्माने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि डॉक्टर विजय दहीफले आपके सारे सेक्स रिलेटेड सवालों के जवाब बहुत ही पॉजिटिव तरीके से जरूर देंगे। पर दोस्तों, शो को शुरू करने से पहले जानते हैं डॉक्टर विजय दहीफले इनके बारे में।
डॉक्टर विजय दहीफले ये सेक्सोलॉजिस्ट, यूरोलॉजिस्ट और एंड्रोलॉजिस्ट है। डॉक्टर के क्लिनिक औरंगाबाद, हैदराबाद, दिल्ली में द्वारका, पुणे, नवी मुंबई में नेरुल, दादर, अंधेरी, कल्याण, नासिक, अहमदाबाद और दुबई में है। डॉक्टर विजय दहीफले का भारत एवं अन्य देशों में कॉन्फ्रेंसेस और सेमिनार के लिए आना जाना रहता है, जिसमें डॉक्टर सेक्स रिलेटेड सलाह मशवरा करते रहते हैं।
और इस खास शो में डॉक्टर विजय दहीफले जी का हम स्वागत करते हैं। स्वागत है डॉक्टर।
नमस्ते।
बिल्कुल, हम जानकारी ले रहे हैं कि सेक्सुअल डिसफंक्शन की, और आज हम जानकारी लेंगे सेक्सुअल डिसफंक्शन और योनि के विभिन्न आकार।
या
इस बारे में पब्लिक डिमांड की वजह से हम लोग हर एक टॉपिक चूज करते हैं।
या या
पहला सवाल है कि योनि के लिप्स का नॉर्मल कलर क्या होता है?
डेफिनेटली संदीप जी, यहाँ पे जो सीरीज चल रही है सेक्स एजुकेशन, सेक्सुअल अवेयरनेस और सेक्सुअल सेफ्टी, इसके अंतर्गत हम देख रहे हैं उन्हीं के विभिन्न आकार है, लिंग के विभिन्न आकार है, ब्रेस्ट के विभिन्न आकार है, उसका साइंटिफिक इंफॉर्मेशन हमें लेना है। ये लेना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि हमें नॉर्मल और एबनॉर्मल में क्या डिफरेंस है मालूम होना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। यहाँ पे एक डिस्क्लेमर देता हूँ, time, place, person, condition, culture, safety, consenting, अपना नोन और ओन पार्टनर, उसी के साथ ही हमें आजमाना है। नॉर्मली जब हम उसकी शेप देख रहे हैं, आकार देख रहे हैं, उसके बाद आता है उसका कलर, उसका अपीयरेंस, उसका लुक। नॉर्मली जो पिगमेंटेशन, बॉडी का जो कलर है, इसमें जो फेयर है या थोड़ा सा ब्लैकिश है या थोड़ा टैन है, उसके ऊपर एक कलर वेरिएशन जाता है। पिंक कलर ये नॉर्मली इनर लिप्स का एक्सेप्टेबल रहता है। थोड़ा सा डार्क पिंक कलर जाएगा जो ब्लैकिश कलर में है, और कुछ केसेस में जब ब्लड फ्लो बढ़ता है तो भी उसके अंदर क्या चेंजेस आते हैं, कैसे वेरिएशन आता है, और भी कलर कुछ रह सकते हैं क्या, ये देखेंगे हम वन बाय वन.
बिल्कुल, योनि के लिप्स का कलर कब बदलता है?
Yes, very nice.
नॉर्मली ये पिंक कलर जो है, जब एक्साइटेशन होता है, जब उत्तेजना होती है, जब हार्मोनल चेंजेस होते हैं, ऐसे केसेस में ब्लड फ्लो एंगॉर्ज होने की वजह से इसका कलर डार्क पिंक बनता है। बहुत बार ये ब्लैकिश भी हो जाता है। तो ये नॉर्मल रहता है फिजियोलॉजिकली कब तक? क्योंकि आपका एक्साइटेशन चले जाने के बाद वो नॉर्मल होना चाहिए। कभी-कभी उसके ऊपर पिगमेंटेड डॉट आते हैं, कभी-कभी वहाँ पे ग्रीनिश कलर आता है। क्यों आता है, किस लिए आता है, देखेंगे। और
बिल्कुल, व्हाट्सएप के जरिए एक सवाल आया है, लातूर से बिपिन पूछ रहे हैं कि मेरे पार्टनर को सेक्स में एंजॉयमेंट नहीं आता, नीचे ढीलापन है तो क्या करें?
या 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 श्योर, एक कॉमन समस्या है। देखो यहाँ पे क्या है, डिलीवरी है, प्रेगनेंसी है, हार्मोनल चेंजेस है, मेंसेस है, इसमें से हर स्त्री को जाना है। समझो डिलीवरी के बाद बहुत बार समझो उन्होंने प्रॉपर केयर नहीं ली, बहुत बार रिवोल्यूशन जो इन्वोल्यूशन रहता है यूट्रस का वो अच्छी तरह से नहीं हुआ, समझो वहाँ पे आपने कीगल से एक्सरसाइज अच्छी तरह से नहीं किए, ऐसे केस में वजाइना में Laxity आती है। बहुत बार डिलीवरी तक की एपिसियोटॉमी कट लेते हैं वहाँ पे, उसका सुचरिंग या हीलिंग अच्छा नहीं हुआ तो पार्टनर को वहाँ पे उसके साथ एंजॉयमेंट नहीं आता है। मेरे पास तो यहाँ तक नौबत आती है लोगों की, चलो भाई मुझे तो अभी डिवोर्स ही लेना है, लेकिन ऐसा नहीं करना है। उसके लिए ओ शॉट जैसे इंजेक्शन बढ़िया है, ज़रूरत पड़े तो वजाइनल रिकंस्ट्रक्शन करके जैसे नॉर्मल वजाइना उनकी पहले थी उसी तरह से बना सकते हैं। और कीगल एक्सरसाइज तो गोल्डन एक्सरसाइज है इसके लिए।
बिल्कुल, अगला एक सवाल है कि योनि के लिप्स का कलर और आकार कौन से इन्फेक्शन में बदलता है?
यस, वेरी नाइस। अभी इसलिए रीज़न है कि हम क्यों देख रहे हैं अलग-अलग कलर। भाई हमें तो नॉर्मल पिंक या डार्क पिंक पता है। जब किसी कारणवश फंगल इन्फेक्शन होता है, वहाँ पे ईचिंग होने के बाद उसका थिकनिंग हो जाता है उसके म्यूकोजा का, लिप्स का, और कलर बन जाता है टोटली ब्लैक कलर। और कौन सी कंडीशन है, बहुत बार किस कारणवश वजाइनाइटिस है, कोई डिस्चार्ज है, तो इस केसेस में उसका कलर हो जाता है डार्क एंग्री रेड। बहुत बार ग्रीनिश कलर भी हो जाता है फंगल इन्फेक्शन से। तो अलग-अलग प्रकार के जो इन्फेक्शन है, बहुत बार डायबिटीज़ में भी वहाँ पे क्रैकी लिप्स बन जाते हैं। तो एक ही इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देता हूँ, नॉर्मल से कोई हटके होगा, उससे वहाँ पे कोई प्रॉब्लम है, दिक्कत है, पेनफुल कॉन्टैक्ट है या ईचिंग है, विशेषज्ञ को दिखाओ, सेक्सोलॉजिस्ट एंड्रोलॉजिस्ट को दिखाओ और इसका सोल्यूशन करो।
बिल्कुल, अगला एक सवाल है कि योनि में क्लाइटोरिस भाग क्या होता है?
यस, करेक्ट। यहाँ पे नॉर्मल एनाटॉमी क्यों पता होना चाहिए भाई? हमें पता है बाहर के दो लिप्स है नॉर्मल, अंदर के स्मॉल लिप्स है, नीचे वाले पार्ट में ह्यूमन है, ऊपर वाले पार्ट में यूरेथ्रा जहाँ से यूरिन भाग आता है, और जहाँ पे दोनों के दोनों लिप्स ऊपर जाके एक गोलाकार भाग, जो राउंडेड भाग, मैं डेवलपमेंटली बोलूँगा कुछ मंथ्स तक डेवलपमेंट जो मेल और फीमेल की होती है एक सेम होती है, लेकिन जब उसका कन्वर्शन फीमेल में होता है तो वहाँ पे दोनों लेबिया ओपन होके क्लाइटोरिस, यानी जिसे मेल में ग्लांस है वो क्लाइटोरिस बनता है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा नर्व्स, सबसे ज़्यादा वेसल्स, सबसे सेंसिटिव पार्ट होता है, जो एक्साइट होने के बाद इरेक्ट भी होता है और उसे प्रेशर देने के बाद या वाइब्रेट करने के बाद या मसाज करने के बाद वहाँ पे ऑर्गेजम के इम्पल्सेस भी निकलता है। तो एक ही कहूँगा, most sensitive part of the vagina is called as clitoris.
बिल्कुल, अगला एक सवाल है ईमेल के द्वारा मुंबई से, दादर से आदिति का सवाल है कि योनि में ऊपर का हिस्सा मेल के जैसा लंबा दिखता है तो क्या करें?
या हम्म यस, यही कंटिन्यू करता हूँ टॉक। डेवलपमेंटली ये क्लाइटोरिस छोटा होने के बजाय थोड़ा सा लंबा रहा तो क्या होता है भाई, आपको लग रहा है फीमेल भी है और मेल जैसा लंबा भी दिख रहा है, तो ऐसे केसेस में काफ़ी टेंशन आता है, जो पेरेंट्स भी है उनको भी आता है, भाई खुद वो जो लड़की है या जो पर्सन है उसको भी आता है कि भाई अपनी शादी होने के बाद क्या होगा, पार्टनर को क्या लगेगा। तो ऐसे केस में थोड़ा भी डरना नहीं है। स्पेशलिस्ट से मिलने के बाद क्लाइटोरोप्लास्टी या क्लाइटोरल रिडक्शन नाम की एक सर्जरी है, जिसमें नर्व्स को कोई भी डैमेज किए बगैर उसे हम रिड्यूस करते हैं, नॉर्मल शेप में लाते हैं, उसको होर्डिंग भी देते हैं, जिसकी वजह से उनका निजी जीवन बाद में वो अच्छी तरह से एंजॉय कर सकते हैं।
बिल्कुल, अगला एक सवाल है कि योनि पर पूबिक हेयर कितने प्रकार के होते हैं?
यस, वेरी नाइस। अभी यहाँ पे प्यूबिक हेयर होते क्यों हैं? बॉडी में हर जगह पे हेयर का उसका इंपॉर्टेंस है, क्योंकि फिरोमोन्स, फिरोमोन्स एक तरह का उसका एक स्मेल रहता है बॉडी का, और स्पेशली एक्साइटेड पोजीशन में ये स्मेल चेंज होते रहता है। कोई स्पार्स हेयर्स है, कुछ डार्क हेयर्स है, कुछ बहुत थिन हेयर्स है, कलर भी बहुत बार पिगमेंटेशन कब होगा तो गोल्डन हेयर्स है, ऐसे अलग-अलग प्रकार के प्यूबिक हेयर होते हैं। रूटीनली जो पार्टनर की, जो आपके अपोजिट पार्टनर की जो इच्छा है उसके अनुसार समझो उसको ट्रिम भी करके उसे अच्छा हाइजीनिक रखना है, क्योंकि बहुत बार उसकी लेंथ इतनी ज़्यादा रहती है, यूरिनेशन के जाने के बाद उस वक्त या एक्ट होने के बाद वो कंटेमिनेट होते हैं, रिपीटेड सोर्स ऑफ इन्फेक्शन बनता है। इसलिए सेक्स हाइजीन में जब हम कहते हैं उसे कंप्लीटली रिवर्स डायरेक्शन में शेव नहीं करना है, तो ट्रिम करने से उसे हम हेल्दी रख सकते हैं, जिसे खुद को और उनके पार्टनर को भी अच्छी तरह का सेक्स हाइजीन मिले।
बिल्कुल, अगला एक सवाल है कि योनि के डिस्चार्ज कितने प्रकार के होते हैं?
यस, वेरी नाइस। अभी नॉर्मल क्या होता है ये बोलूँगा पहले। नॉर्मली भी एक्साइट होने के बाद में हर चीज़ को देखो, हमारी लिप्स में या टंग में वहाँ पे सलाइवा है, इसलिए हम बोल पा रहे हैं। नेचुरली वहाँ पे जो बार्थोलिन ग्लैंड्स रहते हैं तो वजाइना से क्लियर डिस्चार्ज आना एक्साइट होने के बाद वो लुब्रिकेशन के लिए आता है, एक्ट करते हो तो वहाँ पे कोई फ्रिक्शन ना हो इसके लिए आता है। और ये क्यों मालूम रहना ज़रूरी है भाई, ये नॉर्मल हो गया, और नॉर्मल क्या है, थोड़ा सा मिल्किश जो रहता है वो भी नॉर्मल है डिस्चार्ज, लेकिन उसका ग्रीन डिस्चार्ज आ रहा है, रेड डिस्चार्ज आ रहा है, वहाँ पे इचिंग हो रही है, उसका बैड स्मेल या ओडर आ रहा है, तो ये इंडिकेशन है वजाइनाइटिस का, वजाइनल इन्फेक्शन का। फ्रेंड्स एक ही कहूँगा, ऐसे कंडीशन में ये साइंटिफिक नॉलेज लो, सेक्सोलॉजी एंड्रोलॉजी को दिखाओ और अपना ये निजी प्रॉब्लम सॉल्व करो, जिसकी वजह से दोनों भी पार्टनर निजी जीवन एंजॉय कर सके।
बिल्कुल, आपने बहुत ही अच्छा मार्गदर्शन किया। वक्त की पाबंदी होने के कारण हमें रुकना पड़ता है। आप भी डॉक्टर साहब की सलाह लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए, सेंटर्स के नाम दिए गए हैं, ईमेल आईडी भी दिया गया है, उस पर अपॉइंटमेंट ले सकते हैं और बहुत ही पॉजिटिव तरीके से अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। इसी के साथ इस खास शो में यही रुकते हैं। शुक्रिया।